आज के इस लेक्टर में हम अपने गुडविल के चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे इससे पहले के लेक्टर में हमने अज आज हम जो सबसे गुडविल के पहले लेक्टर में आपको बहुत अच्छे से समझाया है आज मैं आपको सुपर प्रॉफिट के बारे में सिर्फ एक अग्जांपल से बताऊंगा उससे आपको बहुत अराम से समझ में आ जाएगा कि सुपर प्रॉफिट क्या होता अग्जांपल कुछ इस तरह से है माल लिए एक पार्टनर्शिप फर्म है जो 10 लाग रुपे की इन्वेस्टमेंट से 10 लाग रुपे की कैपिटल इन्वेस्टमेंट से बिजनस कर रही है इस तरह से गार्मेंट का बिजनस कर रही है कैपिटल कितनी लगा रखी है फर्म ने 10 लाग रुपीस कैपिटल इन्वेस्टेट 10 लाग रुपे की कैपिटल पे इस पार्टनर्शिप फर्म को से रिटर्न मिल रहा है 15 परसंट से रिटर्न मतलब प्रॉफिट रिटर्न है 15 परसंट इकमेंज कितना होगै है रिटर्न, रिटर्न, रिटर्न जो प्रॉफिट मिल रहा है पार्टनर्शिप हर्म को रिटर्ष फ़ूदध, न्नॉर्मल फेम Mr. Saamaid,ivering से रिटर्न में है अगर 10 लाक के इंवेस्टमेंट है सेम बिजनस है तो जो रिटर्न आता है वो 10 पासंट आता तो इसका मतलब कितना प्रॉफिट हुआ 1 लाक रूपीज जबकि इस पार्टनर्शिप फॉर्म को कितना मिल रहा है स्थीजिए और यह हमारी नॉर्मल के नॉर्म सिचुएशन तो इसको प्रॉफिट जो मिल रहा है कितना साल तो मिल रहा है क्यों मिल रहा है इस पार्टनर्शिप फिर्म ने अपनी मार्केट में एक रेपूटेशन बना रखी है यह पिछले हो सकता दो तीन चार पांच साल से काम कर रहे हैं इसकी वज़े से इनका रिटन्स जो है 15% आ रहे हैं तो स्टुडेंट्स यह जो 50,000 रुपया इस पार्टनर्शिप फिर्म क प्रोफिट क्या हो गया कि बूद्स टाउदन माइनक वर लैक जैट इस फिफ्टी थाओन इस इस सुपर प्रोफिट के थरूप हमें वैल्यू अप गुडविल निकालना है गुडविल की बैल्यू निकालने के लिए कुछ स्टैप्स हैं सबसे पहला स्टैप है फ्रस्स ज ज taş तो अ मैंक्ञ की एंड राक इन्लत है का इसे निकालते तacked तो टोन्यप dough time क्रोफित डिवाइड बाइप टाल इसे तो यह इस टोटन स्वेय सो Bretis यह बिदम बढ़स दिवाइड करता है है उसको आप अब्रोम आफ सले ज़ιंद खर देंगे तो average आज आएगा, number of year, clear है, second step है, calculation of normal profit, capital employed, into my rate of return, third step है, calculation of super profit, that is, average profit minus my normal profit, last step is, valuation of goodwill, that is, super profit, into my number of year's purchase, ये number of year's purchase आपको दियावा होगा, ये चार formulae students, इनके base पे आप super profit की कोई भी illustration को solve कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, किसी question में हमें actual profit से goodwill निकालना होगा, कभी-कभी वो आपको goodwill देदेगा, वहाँ से actual profit निकालना होगा, हम उपर से नीचे भी कर सकते हैं, और नीचे से उपर भी कर सकते हैं, वो हम आपको example में सिखाएंगी, मैंने बहुत सारे example जहां पर लिखे हैं, जब हम इनको करेंगे, तब आपको बहुत अच्छे से समझने आजाएगा, अभी तो इसको समझाने के लिए मैं छोटा सा example ले लेता हूँ, माल लेजे, आपको तीन साल का profit दिया वा है, capital employed है 60,000, last three years profit, 18,000, 20,000 और 22,000 यह आपको profit दिया वा है, तीन साल का, capital employed, capital employed है capital investment भी आसकता है, एक ही बात है, 60,000 और normal rate of return 10%, मतब 60,000 पे normally 10% का profit होता है, जिसको हम normal profit बोलता हूँ, question is calculate goodwill, on three years purchase, आपको goodwill निकालने हैं, यह आपके पास formula दिये हैं, यह बिल्कुल सिंपल सा है, इस तरहें का आपको आएगा नहीं, यह मैं आपको शिर्फ से समझाने के लिए करना हूँ, आपको आएगा थोड़ा सा typical आएगा, सबसे पहले हमने क्या निकालना है, average profit, that is total of profit divided by 3, अगर हम इसको total करते हैं, 60,000, that is 60,000 total of profit divided by number of years 3, 20,000, हो गया हमारा पहला स्या, second step is normal profit, normal profit capital employed into my rate of return, capital employed is 60,000 it is given, 60,000 into my rate of return is 10%, that is 6,000, ठीक है यहां तक तो कोई दिकत नहीं, third step हमारा क्या था, calculation of super profit, मैं short में लिखा करूँगा जिससे की जगे कम लगया और time भी कम लगया, super profits इन दोनों का difference, average profit minus में normal profit, that is 20,000, minus में 6000, is equal to 14,000, यह हमारा super profit आजे, last हमारा जो final step है, value of goodwill, value of goodwill, super profit into my number of years, super profit into my number of years, that is 14,000 into my 3, is equal to 42,000 हमारा value of goodwill, यह student मैंने बिल्कुल base example आपको दिया है, सिर्फ से आपको यह समझाने के लिए इन चारों फामूलों का किस तरह से use होगा, और इसके through value of goodwill किस तरह निकाली जाए, उमीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आगया होगा, इसमें को difficult चीज असी है नहीं, अब मैं इसको रब करके कुछ illustrations लिखी भी है, इसके उपर करते हैं, तब तक आप मैं साथ बने रहे हैं, अब हम एक illustration करते हैं, capital employed is 3 lakhs, normal rate of return is 10%, goodwill is 2 lakhs rupees at 4 year purchase of super profit, यहां पे goodwill निकालनी नहीं है, goodwill इसने खुद ही दे दिया कि goodwill is 2 lakhs rupees, हमें निकालना क्या है, find average profit, हमें यहां पे नीचे से उपर चलना, जो हम सबसे last में निकालते थे, value of goodwill वो हमको दे रखते हैं, अब हमें open की तरफ आना है, हमें average profit निकालनी, जो जो figures हमको दीवी हैं, उसको हम formula में put करते रहते हैं, सबसे पहले हमको goodwill दिया है, that is 2 lakhs rupees, value of goodwill, क्या formula है हमारे पास, super profit, into में number of years पहचे हैं, goodwill की value हमको दे रखते हैं, that is 2 lakhs rupees, is equal to super profit, into में number of years हमको दे रखते हैं, इसके बेसके हम super profit निकाल सकते हैं, super profit is equal to 2 lakhs, divided by 4, that is 50,000, clear है, बहुत असान है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, super profit का क्या formula है, super profit हमारे लिए होता है, average profit, minus में normal profit, average profit को हमें निकालना, super profit हमारे को मिल गया, 50,000 rupees, अब हमारे पास क्या नहीं हो, normal profit हमारे पास नहीं है, normal profit का हमारे पास एक formula है, normal profit is equal to, मैं short में लिखूँँगा student, समझ जाये जाब, normal profit is equal to capital employed, into the rate of return, rate, capital employed is 3,00,00, rate is 10%, that is 30,000, अब हमारे पास, normal profit भी मिल गया हम है, super profit हमारे पास है, average profit और नहीं किया है, question solve हो गया, super profit हमारे पास है, 50,000, is equal to average profit, minus में normal profit that is 30,000, अब आप average profit निकाल लीजे, 30,000 आप, आप left side में ले जाएंगे तो वह add हो जाएगा, that is 80,000, average profit is equal to 50,000, plus में 30,000, 80,000, answer आगे आपका, average profit निकालने को बोला था, average profit निकाल लेगा, कितना असानी से यह student, आपने सरफ से वह formula को ध्यान बचना, जो जो figure मिल रही है, उसको आप formula में put करते चलिए, बस और आगे करेंगे, थोड़ा था और typical questions है, welcome back student, और एक example करते हैं, हमको average profit दिया गाए 80,000, normal rate of return 10%, goodwill is 1 lakh rupees at 4 year purchase of super profit, goodwill हमको दे रखी है, 1 lakh rupees 4 year purchase of super profit को उपर, निकालना क्या है, find capital employee, यहाँ पर capital employed नहीं दिया वाया, सिरफ से rate of return दे रखा 10%, अब जो जो information हमारे पास हैं, उसको हम put करते रहेंगे फंबुले में, और हम last में निकाल लेंगे capital employee, सबसे पहले हमारे पास क्या है जी, goodwill है, value of goodwill is equal to, तो हमको मालूम है, goodwill is equal to super profit, इन्टू में number of years purchase, goodwill हमको दी लिया एक लाक रुपया, is equal to super profit, इन्टू में number of years हमको 4 दिया, तो super profit हम अराम से निकाल सकते हैं, 1 lakh rupees divided by 4, that is 25,000, अब हमारे पास super profit भी आ गया, और super profit निकालने का पारे पास क्या formula था, average profit, minus में normal profit, यह formula था, super profit हमारे पास निकला वह, अब कुछ और information है हमारे पास, yes, average profit हमको दिया वह, very good, minus में normal profit, अब normal profit निकाल लेगे आप, जब हमको 2 चीज़े मिल गई हैं, अब थर्ड चीज़ अपने आप निकाल सकते हैं, normal profit is equal to, अब और पीछे चलते हैं, normal profit कैसे निकालता था, normal profit is equal to capital employed, into my rate of return, normal profit हमारे को दिया वह, 55,000, is equal to capital employed, into my rate of return भी हमको दिया वह, capital employed is equal to 55,000, यहां पर students यह आपका left side में आएगा तो उल्टा हो जाएगा, 100 upon my 10, that is, 5,50,000, अंसरा क्या हमारा, capital employed निकालने को भूला था, हमने निकाल दिया, 5,50,000, और आगे चलते हैं, कई देफ़े क्या होता है students, हमको capital employed दिया नहीं होता, हमें balance sheet की कुछ figure दे रखी होती है, liabilities और assets बनाके दिया वह होता है, इसमें से आपको capital निकालने होती है, तो उस capital को निकालने का तरीका है, मैं आपको समझाता हूँ, उसके बाद हम और illustration करेंगे, third illustration को भी करेंगे, एक और example बीच में समझाओंगा, जिसमें कि हमें capital employed इस तरह निकालना है, through liabilities या through assets, तो चलिए मैं भी score up करता हूँ, और फिर आपको आता हूँ, और आगे चलते है students, हमको कुछ balance sheets की figures दी दी हैं, liabilities और assets की कुछ figures दे रखी हैं आपको, capital दे रखी है, A, B की general results दियाव है, Sunday creditors, outstanding expenses, इसी तरह assets की figures दे रखी हैं, हमको निकालना है capital employed, आप capital employed में सिरफ से A और B की capital को नहीं ले सकते हैं, इसका एक formula है, या तो आप liability side लेके चलिए, या asset side लेके चलिए, हम दोनों sides को समझेंगे, किसी भी एक formula को आप apply कर सकते हो, liability side के थुरू capital employed निकालने का एक formula है, formula क्या है, एक basic concept है, आप उसको समझ लीजे, आपको आराम से समझने आ जाएगा, capital employed जो भी capital है, capital, plus में general reserve, general reserve जो है, यह part of capital ही होता है, क्यों part of capital होता है, क्योंकि general reserve out of profit create किया जाता है, partner की सहमती से कि हम किसी purpose के लिए reserve रख रहे हैं अलग से, अगर इस reserve को नहीं रखते, तो यह partners को में distribute हो जाता है, और उनका capital बढ़ जाती, तो इसलिए general reserve is considered as capital, यह जो दो liabilities आ रही हैं, यह outside liabilities होती हैं, इनको हम consider नहीं करते हैं, ना sundry creditors को, ना outstanding expenses को, इसमें से अब हमने fictitious assets, अगर यहां पे कोई हैं, fictitious assets यह कौन-कौन सी होती हैं, सबसे पहले आज ही यह land and building, fictitious assets नहीं है, goodwill जो है, वो हमारी fictitious assets होती है, इसके अलावा आप देखो investment trade, investment किया हुआ है, जो की trade से related है, जो भी आपका normal course of business है, उसके related ही investment किया हुआ है, इसलिए यह हमारी fictitious assets नहीं है, इसको हम assets consider करेंगे, इसके लावा संदी डेटास भी assets होते हैं, deferred revenue expenditure, यह हमारी एक fictitious assets है, यह deferred revenue मतलब आगे आने वाले सालों के लिए कुछ advertisement पे expense किया गया है, तो हमने fictitious assets में क्या minus करना है, goodwill और deferred revenue expenditure, इस formula को लेके चलते हैं, तुमारा capital employed हम निकाल सकते हैं, capital employed is, capital हम को दे रखिये 2 lakhs रुपीज, plus में general reserve 90,000, minus में fictitious assets, that is goodwill and deferred revenue expenditure, minus में 30,000, minus में 10,000, इसको आप calculate करेंगे तो आजाएगा 2 lakhs 50,000, clear students, अब यही capital employed हम assets को लेके भी चलते हैं, उसका formula अलग है, लेकिन capital employed यही निकल के आएगा, capital employed 2 lakhs 50,000 ले आएगा, तो देखते हैं क्या formula है उसका, यह था हमारा liability side, अब देखें asset side, capital employed is equal to, आप पूरी assets ले लिजे, assets में से fictitious assets minus कर देगे, assets minus में fictitious assets, minus में outside liabilities, यानि की sundry creditors and outstanding expenses, sundry creditors, minus में outstanding expenses, आप आप देखें, assets total हमारी कितनी है, 3,90,000, इसमें से अगर हम fictitious assets minus कर देखें, goodwill और deferred revenue expenditure, 40,000 हम या minus कर देखें, minus में sundry creditors, and 10,000 outstanding expenses, आप इसको भी solve करोगे तो आपका answer आएगा 250,000, आप cross check के लिए दोनो formula apply कर सकते हो, liability side वाला भी और asset side वाला, आपको cross check हो जाएगा दोनों तरफ से answer सेमी आना चाहिए, बस यहां पर एक चीज़ का ख्याल रखेगा, investment भी अगर यह ना लिखा होता, यह, तो हम इसको fictitious assets मानते हैं, हम मानते कि यह कोई investment ऐसी जगे करी है, जो कि business से related नहीं है, क्योंकि यहां पर trade लिख दी है तो उसका मतलब trade से ही related है, अगर trade नहीं लिखा होता, तो हम उसको fictitious assets में या goodwill, और debit revenue expenditure के साथ में investment भी लगाते हैं, अब हम एक और example करते हैं, जिसमें liabilities और assets की कुछ figure दे रखी है, और हमको calculate करना है average profit, तो चलिए उसको solve करते हैं, इसको मैं भी rub कर देता हूं, यह illustrations इस्टुनेंट में टियाथ गरिवाल की बुक से ही लीगी है, इसमें आपको liabilities दी भी है, capital account दिया गाए 3,50,000, journal reserve दिया गाए 60,000, sundry credit and 90,000, total assets दे रखी हैं, मतलब this assets includes everything, मतलब इसमें land and building, कुछ भी आम माल लेजे, total assets आपको दे रखी है, goodwill 90,000 at 2 years purchase of super profit, goodwill की value दे रखी है, goodwill is 90,000 at 2 years purchase of super profit, तो हमको normal rate of return दिया वह 10%, हमको निकालना क्या है average profit, अब जो जो figure हमको दे रखी हैं, हम फार्मूले में fit करते हैं, और देखते हैं फिर average profit कैसे निकलता है, चली आईए solve करते हैं, सबसे पहले हमको क्या निकालना है, इन liabilities और assets से हमें capital employed निकालना है, हमें यह नहीं बताया capital employed कितना है, normal rate of return दो बता दिया, capital employed 10%, लेकिन capital employed नहीं बताया, तो capital employed अभी हमने सीखा है, कि liability side से हम लेके चलते हैं, तो liabilities में का capital ले लीजे, और उसमें general reserve हमेशा add करते हैं, capital employed, capital plus में general reserve, minus में fictitious assets, fictitious assets हैं कुछ में कुछ, कोई भी fictitious assets नहीं है, यह goodwill की value न निकाल के दे रखे हैं, यह total assets है, fictitious assets इसमें कुछ नहीं है, capital हमारे पास है, 3,50,000, plus में general reserve is 60,000, हमारा 4,10,000 आगया, capital employed, अगर हम liability side को लेके चल रहे हैं, अगर दूसरा wave भी है, और, total assets, total assets हमारे पास हैं, इसमें से आप अगर liability side के, आप sundry creditors या outstanding expenses निकाल देते हैं, capital employed आ जाएगा, total assets, minus में sundry creditors, minus में outstanding expenses, अगर कोई है तो, वो कोई है नहीं, मैंने ऐसे लिख जिया है आपको, total assets हमको दिया हुआ, 5,000, sundry creditors हमको दे रखे, 90,000, तो हमारा आज या, हमने assets को लेके चले, तब भी 4,10,000 आया, liabilities को लेके चले, तब भी हमारा 4,10,000 आया, तो इसका मतलब capital employed जो हमारा है, debt is 4,10,000, capital employed मिल गया, तो अब हम normal profit निकाली सकते हैं, normal profit is 10% rate of return, normal profit that is capital employed into my rate of return, ठीक है, 4,10,000 into my 10% that is 41,000, एक हमारी ये figure आगे, एक ये figure आगे, चलिए और आगे चलते हैं, हमें value of goodwill दे रखे हैं, तो उससे हम super profit निकाल सकते हैं, value of goodwill, क्या formula होता है, अभी हमने किया है, value of goodwill is equal to super profit into my number of years, number of years है, 2 years, value of goodwill is 90,000, super profit into my 2, तो हमारा super profit कितना आगया, 90,000 divided by 2, that is 45,000, एक figure हमारे पास ये आगे, super profit हमारे पास होता था, average profit minus में normal profit, ये ही होता था, super profit हमारा कितना निकला हुआ, 45,000, average profit हमें नहीं माले, ये ही तो कहा है उसने average profit निकालने को, नॉर्मल profit हमें अभी निकाला है ये ये आप 41,000, तो average profit is equal to, 41,000 आपका left side में जाएगा तो ये add हो जाएगा, that is 86,000, बस यह अंसर आगया, यही तो उसने बोला है निकालने, तो ये था students आज का lecture हमारा, super profit के उपर, जिसको हमने बहुत अच्छे थे समझा, और हमने बहुत सारी illustrations करी है, मुझे लगता नहीं कि आपको single भी doubt होगा, कोई doubt आपको नहीं होगा, even अब भी आपको कुछ भी doubt रहे गया, तो आप जरूर मुझे comment का आलम में लिखे, मैं उसको next अपने lecture में उसको शामिल करूँगा, next video में experience हम capitalization method of goodwill valuation हम करेंगे, इसके उपर हम इसको समझेंगे भी कि क्या capitalization method होता है, और इसके उपर हम numericals भी करेंगे, तो चलिए मिलते हैं next video में, तब तक आप अपना ख्याल रखें, और थोड़ा बहुत पटते भी रहें, thank you very much.